Welcome guys, आप लोग यूट्यूब पे बहुत सारा फोटो एडिटिंग वीडियो देखा होगा, लेकिन मैं आज आप लोग को जो बताऊंगा वो सबसे यूनिक एंड सबसे बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि मैं आज आप लोग को आसान तरीका में कुछ इस टाइप का फोटो एडिटिंग सिखाऊंगा और आप लोग वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, आप लोग को सब स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाएगा। और अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले क्या करेंगे, फोटो को अभी शेयर करेंगे स्नैपसीड एप्लीकेशन पे। ओके, स्नैपसीड एप्लीकेशन का अभी ज़रूरत पड़ेगा। कन पहला स्टेप क्या करेंगे ना, इधर जो पेंसिल वाला आइकन दिया है इसका ऊपर जाएंगे और ये इसको थोड़ा सा नीचे करेंगे। करने के बाद इधर तो लिखा है विंटेज, विंटेज का ऊपर जाएंगे। जाने के बाद ब्राइट को अभी सेवेंटी तक रखेंगे। ओके, इतना तक रखने के बाद और सेचुरेशन को अभी प्लस में पूरा रखेंगे। ओके, और स्टाइल स्ट्रेंथ को माइनस में पूरा जीरो कर देंगे और विग्नेट स्ट्रेंथ को इसको प्लस में रखेंगे। इतना तक रखने के बाद अभी क्या करेंगे ना, टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, कुछ इस टाइप का फोटो हो जाएगा। होने के बाद इधर एडिट वाला ऑप्शन पे जाएंगे और इधर व्यू एडिट पे क्लिक करेंगे। ओके, करने के बाद फिर इधर जो लिखा है विंटेज, इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे। ओके, करने के बाद इधर एडिट वाला ऑप्शन आ जाएगा, इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का ओपन हो जाएगा। और इधर जो दिया है इन्वर्ट वाला ऑप्शन, इसका ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, करने के बाद इधर जो एरो दो दिया है, इसको जो डाउन वाला है इसको कुछ पूरा क्लिक करके जीरो करना है। जीरो करके कुछ इस टाइप का ड्रा करना है। मैं ड्रा करके आप लोग को बताता हूँ अभी नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। ओके, सो गाइज अभी पूरा इरेज हो गया। होने के बाद क्या करेंगे ना, इधर टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, फिर इधर बैक वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। करने के बाद अभी क्या करेंगे ना, फिर से जाएंगे पेंसिल वाला आइकन पे। पेंसिल वाला आइकन पे जाने के बाद इधर जो दिया है विग्नेट, विग्नेट का ऊपर अभी क्लिक करेंगे। करने के बाद ये जो ब्राइट को, आउटडोर ब्राइटनेस को थोड़ा सा कम करेंगे। ओके, फिर इधर टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, करने के बाद फिर अभी क्या करेंगे ना, फिर से जाएंगे पेंसिल वाला आइकन पे। ओके, पेंसिल वाला आइकन पे जाने के बाद अभी इधर जो दिया है कर्व वाला आइकन, इसका ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, करने के बाद इसको पूरा सबसे इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इसका ऊपर अभी कलर वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इधर जो ब्लू कलर आएगा, पहले क्या करेंगे ना, ग्राफ को कुछ इस टाइप का ऊपर तरफ खींचेंगे। ओके, फिर से वही कलर वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। करने के बाद अभी ग्रीन कलर सिलेक्ट करेंगे, इसको कुछ इस टाइप का नीचे खींचेंगे। ओके, कुछ इस टाइप का खींचने के बाद अभी क्या करेंगे, टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, फिर इधर एडिट वाला ऑप्शन पे जाएंगे, फिर अभी इधर व्यू एडिट पे जाएंगे।
इधर जो कर्व आएगा कर्व का ऊपर अभी क्लिक करेंगे। फिर अभी इधर एडिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर अभी क्या करेंगे ना, इधर इन्वर्ट जो ऑप्शन दिया है इधर साइड में, इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे। इसका कुछ ब्लू टोन हो जाएगा। होने के बाद ये जो एरो दिया है इसको जीरो करेंगे, लेफ्ट साइड इसको क्लिक करके जीरो करना है। ओके, जीरो करके कुछ इस टाइप का ड्रॉ करना है। मॉडल के ऊपर जितना भी ब्लू टोन हुआ है सब हटाना है। अभी मैं नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ क्या करना है। ओके सो गाइज अभी देख सकते हो पूरा ब्लू टोन हो गया है। होने के बाद अभी क्या करेंगे ना, इधर टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फिर अभी क्या करेंगे ना, इधर बैक बैक जाने के लिए इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे। फिर से अभी जाएंगे वही पेंसिल वाला आइकन पे। ओके, पेंसिल वाला आइकन पे जाने के बाद अभी क्या करेंगे ना, अभी इधर जो दिया है लेंस ब्लोर, इसका ऊपर जाएंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको कुछ इस टाइप का मॉडल का मॉडल को छोड़ के जो बैकग्राउंड है कुछ इस टाइप का इसको एडजस्ट करना है। ठीक है, थोड़ा सा मतलब लाइट दिख रहा है इसको थोड़ा सा ब्लोर करेंगे। ठीक है, विग्नेट को कुछ इस टाइप का इतना रखेंगे। ठीक है, रखने के बाद इधर टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। करने के बाद अभी क्या करेंगे ना, अभी फिर से जाएंगे वही पेंसिल वाला आइकन पे। पेंसिल वाला आइकन पे जाने के बाद अभी क्या करेंगे ना, इधर डबल एक्सपोजर का ऊपर क्लिक करेंगे। एक पी एन जी ऐड करूंगा, उसको मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया हूँ, उधर से जाके डाउनलोड कर लो। ठीक है, अभी ये वाला पी एन जी इधर आ जाएगा। इसको कुछ इस टाइप का ऊपर थोड़ा करके लगा देने का। ओके, लगाने के बाद अभी क्या करेंगे ना, अभी इधर टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, करने के बाद फिर अभी क्या करेंगे ना, फिर से जाएंगे वही पेंसिल वाला आइकन एंड फिर से जाएंगे वही डबल एक्सपोजर। ठीक है, करने के बाद अभी एक कलर में यूज़ किया हूँ, उसको भी मेरा टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, उधर से जाके डाउनलोड कर सकते हो। ओके, ये वाला अभी कलर में यूज़ किया हूँ। कुछ इस टाइप का होने के बाद ये जो बीच वाला ऑप्शन दिया है इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे। फिर इधर जो दिया है सबस्ट्रैक्ट, ठीक है, इसका ऊपर अभी क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का हो जाएगा। होने के बाद अभी क्या करेंगे ना, टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, करने के बाद फिर क्या करेंगे ना, इधर जो एडिट वाला ऑप्शन दिया इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे और इधर व्यू एडिट पे जाएंगे। व्यू एडिट पे जाने के बाद अभी इधर डबल एक्सपोजर जो ऊपर दिया है इसका ऊपर अभी क्लिक करेंगे एंड बीच वाला जो एडिट है इसका ऊपर क्लिक करेंगे। फिर अभी इन्वर्ट करेंगे इसको, नहीं इन्वर्ट अभी नहीं करेंगे, ठीक है, अभी डायरेक्ट कर लेंगे, कुछ इस टाइप का ऐड करेंगे। अभी मैं आप लोगों को दिख इसको अभी प्लस करेंगे। ओके, ऐड करने के लिए प्लस करने कुछ इस टाइप का करना है। टी शर्ट में जितना भी व्हाइट है ना उसको पूरा येलो टोन डालेंगे इसमें। ठीक है, मैं थोड़ा स्पीड करके आप लोग को बताता हूँ फिर नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। ओके, सो गाइस अभी देख सकते हो पूरा येलो टोन हो गया, फोटो पूरा चेंज हो गया है। अभी इधर अभी टिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, फिर इधर लेफ्ट साइड में जो बैक जाने के लिए इसका ऊपर अभी क्लिक कर देंगे, ठीक है। सो गाइस अभी देख सकते हो पूरा एडिटिंग हम लोग का कंप्लीट हो गया और देख सकते हो कितना अच्छा और बेहतरीन एडिटिंग हुआ है। बिफोर का फोटो देख सकते हो और आफ्टर का देख सकते हो कितना कमाल का एडिटिंग हुआ है। और आप लोग ये वाला एडिटिंग कभी भी नहीं देखा होगा और कितना आसान तरीका में भी आप लोग को सिखाया। और ये वाला एडिटिंग आप लोग को अच्छा लगा तो मेरे को कमेंट में बताइए। और आप लोग को ये जो पी एन जी बैकग्राउंड कुछ भी चाहिए एडिटिंग रिलेटेड, मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया हूँ, उधर से जाके डाउनलोड कर सकते हो और सेव करने के लिए कुछ इस टाइप का कर सकते हो। ओके, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.